या कुछ तो गढ़बढ़ है इस कोरोना वाइरस चाइना और 23 जनवरी के बीच में कुछ तो गढ़बढ़ है आप सोच रहे होंगे कि मैं मजाग कर रहा हूँ मगर यह जो रिपोर्ट्स हैं जो पब्लिश्ट है यह मजाग नहीं है और अगर इनके उपर आप नज़र डालोगे और थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आपको लगेगा कि यह मजाग नहीं यह बहुत सीधियस बात है 23 जनवरी इंपोर्टेंट क्यो है दो वज़े से इंपोर्टेंट है पहली चीज़ तो यह है कि वहान शहर को चाइना ने लॉकडाउन कर दिया था बाकी पूरी की पूरी चाइना से दूसरी जनुरी बात यह है कि 24 जनवरी से चाइना के अंदर छुटिया पढ़ रही थी जैसे हमारी दिवाली पर छुटिया पढ़ती है और इन चुटियों के बारे में कहा जाता है कि इस समय चाइनीज लोग 30 अरब यात्राएं करते है मतलब कि सारी की सारी यात्राओं को अगर मिला लिया जाए तो 30 अरब यात्राएं हो जाती है तो आप यह सोच रहे होंगे कि चाइना की गौवर्मेंट ने ठीक उसके पहले लोग डाउन करके अच्छा किया अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो आपकी सोच को सलाम क्योंकि यह चाइना के गौवर्मेंट का दिखवा भी हो सकता था दूसरों को बताने का कि देखिए हमारे यहां तो संक्रमण फैल रहा है हमने इस तरह लोग डाउन किया है मगर फिर भी हमने पूरे देश को नहीं किया केवल हमने एक सिटी को किया है बागी जगे तो हमारे बिजनेस चालू रहेंगे क्योंकि हमें तो अपनी अर्थ के रस्ता सुधार नहीं है ठीक है मान लेते हैं मगर देश जनवरी को ही इटली के अंदर दो लोग जाते हैं जो पूरी की पूरी इटली के अंदर कोरोना वाइरस फैला देते हैं और इस प्रकार से फैला देते हैं इटली की हालत मरने वालों में सबसे ज्यादा बुरी हो जाती है ये एक सायोग हो सकता है मैं इससे इंकार नहीं करता मगर वहान से बाहर अलग-अलग देशों के अंदर संकरमन किस प्रकार से फैला है उसके उपर आप नजर डालिए तो अमेरिका के अंदर 15 जनवरी को एक केस आ चुका था और ये केस हो था जो कि वहान के सीफूड मार्केट के अंदर नहीं गया था यानि कि ये कॉम्यूनिटी स्प्रेड वाला केस था यानि कि थर्ड स्टेज वाला थर्ड स्टेट यानि की कॉम्यूनिटी के अंदर फैल रहा था बारा जन्वरी को और उस समय तक कोई लॉक्डाउन नहीं था हर लाकों लोग वहां से बाहर जा रहे थे देखे पचीज जन्वरी तक तो श्रीलंका में भी संक्रमण पहुच गया था श्रीलंका तक वहां से डारेक्ट फ्लाइट नहीं है यानि कि वहां से कहीं और गया होगा और वहां से श्रीलंका आया होगा अब जहां पर फ्लाइट की बात आ गये तो फ्लाइट के मैप के उपर जरा नजर डालते हैं यहांपर एक बात आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि Wuhan से China के अंदर कितनी फ्लाइट्स हैं और Wuhan से China के बाहर यानि की international कितनी फ्लाइट्स हैं तो इस ग्राफ के अंदर आप देथ सकते है कि Wuhan से इंटरनेशनली कितनी सारी flights है और इसके अंदर ही आपको ये भी दिखाई दे जाएगा कि अफरीका के अंदर किसी भी प्रकार की कोई flight नहीं है जहां पर संक्रमन फैला भी नहीं है साउथ अमेरिका के लिए भी कोई direct फ्लाइट वहां से नहीं है जहां पर ब्राजील है देखिए और ब्राजील के अंदर भी इतना कोई खास संक्रमन का असर नहीं है एंडिया पाकिस्तान नेपाल भूटान बंगलादेश तक भी वहां से चाइना के अंदर देखिए कितनी बढ़िया कनेक्टिविटी है यह जो नीले और नारंगी आप रंग देख रहे हैं यह वो जगह है जहां पर वहां से direct flights जाती हैं साथी में इस ग्राफ के अंदर आपको दिखाई दे रहा है जो वहां से international flights जा रही है तो इन दोनों के अंदर आपको जो अंतर है वो साफ नजर आ रहा है कि चाइना के अंदर बहुत जादा flights है domestic जैसा कि हमेशा होता है और चाइना के बहर flights कम है international flights कम है जैसा कि अकसर होता है कि आप इस बात को मानने को तयार है कि एक आदमी अगर international flight पकड़ता है तो सौ आदमी डॉमेस्टिक फ्लाइट पकड़ते हैं एक आदमी बाहर जाता है तो सौ कम से कम कंट्री के अंदर घुमते हैं यह तो बहुत साधरन सी बात है चायना का रेल नेट वर्क बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है और वहां की जो कनेक्टिविटी है पूर अबर केवल फ्लाइट से गए हैं मैं यह कहना चाहता हूं कि चायना के अंदर जबर्दस तरीके से संक्रमण फैल सकता था मंगर वो फैला नहीं और जो फैलानी वाले लोग थे वो पूरे चायना के अंदर हर जिगे घुम रहे थे मगर उनको वो संक्रमण खुआ नहीं क्या ऐसा हो सकता है कि चायना के पास में यह वाइरस पहले से मौजूद था और इसकी जो काट वाली वैक्सीन है वो पहले से मौजूद थी और टीबी की वैक्सीन के साथ में घोलकर उसको पिला दी गई हो क्योंकि टीबी के अंदर उस वैक्सीन को देने के बाद के अंदर जो केसों के अंदर गिरावट है वो नहीं आई तो फीर वो वैक्सिन दी किसलिये थी वो भी 2019 के अंदर साथी के अंदर एक और बात जो सामने आती है कि वुचान के अंदर फिर उस वैक्सिन का क्या हुआ क्या सरकार ऐसा कर सकती है कि अलग-लग शहरों में अलग अलग बैच दे दे, जहां पर एक शहर का जो बैच है, जहां पर दिखावा करना है कि यहां से संक्रमन हमें फैलाना है, वहां पर जानमुझ के वहां के लोगों को वो टीका नहीं लगाए, वो इम्मुनिटी नहीं दे, कैसा हो सकता है? बिलकुल हो सकता है, सरकारे चाह पूरो का पूरा चाइना नहीं किया गया, जिस दिन चाइना के अंदर लॉकडाउन किया गया, केवाल एक छोटी से शहर, वहां शहर में वहां पर भी चाइना के लोग, जिस प्रकार से इंडिया वाले लोग पलायन कर रहे थे, वहां पे पलायन करते देखे गए थे, यह कि ट्रेवलर्स जो है वो चाइना का लॉगडाउन को बीट कर रहे हैं यानि कि इसको पचाड रहे हैं और वो ब्रिज से दूसरी जगह जाते वे दिखाई दे रहे हैं लोग तो हर जेगे वही होते है जिसको साधन नहीं मिलता वो पैदल चले जाता है यानि कि संक्रमाण फैल रहा था और जिस हिसाप से international संक्रमाण फैल रहा था वहान के हर दूसरे आदमे को वो संक्रमाण था और वो हर दूसरी जगह जा रहा था और एक international flight पर 100 लोग domesticated flight से जाते हैं, 10,000 लोग train से जाते हैं और एक लाख लोग कुल मिलाके अलग-अलग resources से including train एक जगे से दूसरी जगे जाते हैं यानि कि इस बात की संभावना कि बहुत सारे international tourists के अंदर से एक संक्रमित मरीज international flight पकड़के ले जाए वो उतनी ही है जितनी एक लाख लोग within country फैल जाएं इसका मतलब किसी भी प्रकार से संक्रमन तो बचाया है नहीं जा सकता था मगर एक चीज़ उनको बचा सकती थी उनकी vaccine immunity जो कि 2019 के अंदर ही बाकी सभी जगे दे दी गई हो वहान में नहीं दी गई हो वहान को इसलिए छोड़ दिया गया हो कि वहाँ पर हम किसी प्रकार से इसको फैलाएंगे अलग-अलग जगा जाएगा उनके पास में vaccine होगी नहीं और हम के वाले एक छोटे से शेहर को lockdown करके दिखावा करके बच जाएंगे यह assumption है यह theory है यह कोई आरोप नहीं है यह कोई आरोप नहीं है मगर फिर भी इतना तो बताओ चाइना वालों कि आपने उसको संक्रमन को रोका कैसे जहां पर हर कोई इंटरनेशनली जो भी बाहर जा रहा था वो संक्रमित हो रहा था 23 जनवरी के समय में और अंदर जो जा रहा था वो संक्रमित ही नहीं हो रहा था ऐसा तो फो ही नहीं सकता जो वैक्सीन आपने बनाई है आपने लोगों को दी है बुडों तक को दी है वो वैक्सीन का खुलासा करो पूरे के पूरे विश्व को इस आपदा से बचाओ अगर या आपदा तुम्हारे दौरा जानबूज के तयार की हुई नहीं है तो यह सारी के सारी रिपोर्ट्स उन बहुत सारी हजारों रिपोर्ट्स पर से कुछ है जिसका इस समय कई अलग-अलग लोग, कई अलग-अलग देश अपनी अपनी ब्रांचीज के अंदर स्टेडीज कर रहे होंगे और वो उन सभी संभावनाओं के पर विचार कर रहे होंगे और दिमाग के अंदर ये उनके सभी के जरूर होगा कहीं ये बाइलोजिकल वेपन तो नहीं है या फिर ये केवल एक एकसिडेंट तो नहीं है मगर ये एकसिडेंट में इतने सारे संयोग कैसे हो गए जब तक एक लाग संक्रमित मरीज अंदर अंदर नहीं घुम जाए तब तक एक आदमी इंटरनेशनल टूरिस्ट बाहर नहीं जा सकता चैना में टोटल एक लाग लोगों को संक्रमन ही नहीं हुआ एक छोटे से शहर को लॉकडाउन किया गया जब वो थर्ड लेवल भी क्रॉस कर चुका था उसके बाद भी संक्रमन नहीं होता और दूसरी जगे पूरा का पुरा विश्व इस समय संक्रमित घुम रहा है कहीं ऐसा तो नहीं है कि चैना के अंदर दूसरा वाइरस घुम रहा है जिस समय अमेरिका, केनेडा, सब जगे मरीच पहुँच गए है तो शंगाई के अंदर 6-8 मरीच पहुँचे ही ये क्या बात है हर दूसरा आदमी जो चैना से बाहर जा रहा है वो संक्र में तोके जा रहा है और लाखों लोग 15 जनवरी से लेकर 30 जनवरी, 23 जनवरी तक पूरे चैना के अंदर घुम रहे हैं उनके अंदर संक्र मन का नाम निशानी नहीं है अब आप ये बात बताईए कि वाइरस को विदेश यात्रा तो पसंद है मगर उसको चीन के अंदर जो यात्रा कर रहे हैं उसके द्वारा संक्र मन फैलाना पसंद नहीं है दो चार पेशेंट्स जो है वो शंगाई में भी जा रहे हैं दूसरी शहरों के अंदर भी जा रहे हैं आपने नागरिकों के उपर और उसी वैक्सीन के उपर अमरीका वालों का भी ध्यान है और वो ये भी कह रहे हैं कुछ रिपोर्ट्स के अंदर उनों ने ये भी कहा है कि ये वाली जो वैक्सीन है दस महीने से पहले अगर किसी को लगी हुई है तो उसके अंदर भी संक्रमन के जो chances है वो काफी कम है क्या ये drama है? क्या ये मजाक है? क्या है ये? बहुत सारी चीजे हैं जिसका मैंने वीडियो में जिकर नहीं किया है मगर scientists को पता है वो इसके उपर गौर कर रहे हैं एक और गौर करने वाली बात जो ये है कि China ने जो अपना data दिया है प्राइमर्स वगरे जो दिये हैं उनकी जो information दिये है उसने कोई sample नहीं दिया है उसने कागज के अंदर ये database के अंदर से जाकर एक genome दिया है या genetic code दिया जिसको match करके आप वाइरस का पता लगा सकते हैं यानि कि दिया अभी तक कुछ भी नहीं है उसने और ये आरोब चाइना के उपर हर को ही लगा रहा है मैंने तो काई था शुरू में ये कोई मजाक नहीं है ये serious बात है अब आपको भी लग रहा होगा ज़रूर serious तो है मगर कैसे ना कैसे हम इससे बाहर निकलेंगे और अगर ये biological weapon रहा तो चाइना की खैर नहीं इंडिया के अंदर biological weapons नहीं बनाते किसी भी प्रकाल के कोई lab नहीं है मगर जो present leadership है हमारी वो किसी को छोड़ती नहीं है ध्यान रखना इस बात के धन्यवाद जहिंद